Hello everyone, आज हम read करेंगे a visit to our restaurant और सीखेंगे restaurant में भूली जाने वाले English sentences and words So let's start reading My friends and I, मेरे दोस्त और मैं, went, गए to eat out Eat out का मतलब होता है बाहर खाना खाना, means इसी restaurant में जाकर खाना खाना Last week, means पिछले सप्ता My friends and I went to eat out last week मेरे दोस्त और मैं, पिछले सप्ता बाहर खाना खाने गए We went, हम गए to one of the posh restaurants of Mumbai Mumbai के महेंगे restaurant में से एक में गए Posh का मतलब होता है expensive and of high quality Means जो बहुत महेंगा हो और बहुत अच्छी quality का वहाँ पे खाना मिलता हो The ambience was pleasant and quiet Pleasant means one over, means बन को अच्छा लगने वाला And quiet means शान्त And ambience का मतलब होता है वादा वरन या माहौल Means इसे हम ऐसे समझ सकते हैं कि जहम किसी रेस्ट्रो में जाते हैं तो जैसे हम उसमें enter होते हैं तो एक अच्छी से fragrance आ रही होती है आप एक अच्छी से खुश्बू आ रही होती है बहुत अच्छे अच्छी lighting होती है बहुत अच्छा सा sitting arrangement होता है तो उसे कहेंगे हम उस restaurant का ambience तो उस restaurant का जो ambience था जो वहाँ का look and feel था जो वहाँ का वातावरन था वो बहुत मनोहर और शांत था We asked, हमने पूछा for a table एक table के लिए for three मिन्स तीन लोगों के लिए हमने तीन लोगों के लिए table पूछा Soon, जल्दी, we got a nice and cozy corner table और जल्दी हमें nice means अच्छा and cozy cozy means आराम दायक corner कौने वाला table मिला We were starving Starving का मतलब होता है बहुत भूखे मिन्स जैसे हम इंदी भी बोलते हैं जैना कि हम इतनी भूख लगी थी हम भूख के मारे मरे जा रहे थे So, we were starving इस हमें बहुत भूख लगी थी हम भूख के मारे मरे जा रहे थे Soon, a waiter came जल्दी एक waiter आया with the menu Menu के साथ means menu लेकर एक waiter आया He asked us उसने हमसे पूछा What type of water किस तरह का पानी we would like to have हम लेना पसंद करेंगे Normal और chilled Chilled water please My friend said मेरे दोस ने कहा Chilled water Chilled का मतलब होता है ठंडा And normal का मतलब होता है ना तो ठंडा ना गरम Means room temperature वाला Normal water He served us water उसने हमें पानी दिया in clean glasses साफ glasses में And left with order और order लेके चला गया Our order arrived after 20 minutes मारा order 20 minutes के बाद आया In the mean time Mean time का मतलब होता है इस speech में इस order देने के बाद order आने में जो 20 minutes लगे उस speech हमने क्या किया We clicked selfies हमने selfies ली And chit chat a lot Chit chat का मतलब होता है Gub shop And a lot का मतलब होता है बहुत ज्यादा या बहुत सारी तो हमने बहुत सारी Gub shop की और selfies ली The starters Starters क्या होता है जो खाना खाने से पहले हम थोड़ा हलका फुलका जो खाने के लिए मंगा लेते है जैसे की Soup हो गया या Crispy potatoes हो गया या और भी बहुत सारा होता है Starters में The starters were Crispy Hot and Piquant Crispy means Kurkure Hot, Garam And Piquant means Chatt Pata The starters था वो कैसे थे Kurkure, Garam And Chatt Pate थे Then we asked the waiter to serve our main course Serve का मतलब होता है Parosna फिर हमने waiter को हमारा main course Parosna के लिए कहा Main course का मतलब होता है कि जोर Normally हम खाना खाते है Like Veggie, Rice, Chapati वो होता है main course The main course had Pleasant, taste and fragrance Main course का स्वाद और खुश्बू बहुत अच्छी थी या बहुत मनोहर थी But we were too full लेकिन हम बहुत जादा भरे हुए थे Means हमारा पेट बहुत भरा हुआ था To eat any more और जादा खाने के लिए So we got the food packed तो हमने खाना पैक करवा लिया Which they readily did जो उन्होंने खुशी से कर दिया Means उन्होंने यह नहीं कहा कि नहीं हम खाना पैक नहीं करके देते या कुछ भी नहीं कहा उन्होंने खुशी से खाना पैक करके दे दिया The food was tasty खाना स्वादिस्ट था But the will was too high to pay लेकिन बिल बहुत महंगा था चुकाने के लिए So we all three had to chip in to pay the bill तो हम तीनों को बिल पे करने के लिए बिल चुकाने के लिए चिप इन करना पड़ा चिप इन का मतलब होता है डिस्ट्रिबूट करके देने पड़े पैसे Let's suppose 3000 का बिल था तुम तीनों को 1000-1000 रुपीज चिप इन करने पड़े contribute करने पड़े बिल देने के लिए I enjoyed this outing Outing का मतलब होता है सेल, सपाटा, बहार गूमने जाना तो मैंने इस outing को बहुत enjoy किया It was a memorable evening for us ये हमारे लिए यादगार शाम थी So, आज के लिए इतना ही I hope के आपको वीडियो पसंद आई होगी और इस वीडियो से आपकी लाइफ में जरूर कुछने कुछ value add हुई होगी आपने कुछ नया जरूर सिखा होगा आपको वीडियो कैसी लगी comment करके जरूर बताना और यदि अभी तक आम ने चैनल को subscribe नहीं किया है तो please subscribe the channel and thanks for watching